नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। दोस्तों लास्ट टाइम हमने यहां पे जीएसटी का रिपोर्ट लेके आ गए थे Tally से। अभी जैसे मैंने Tally ओपन करके रखा है तो आप यहां पे देख सकते हैं Tally Prime 9000 करके लिखा हुआ है, यानी कि ओडीबीसी पोर्ट इसका 9000 पे सेट है। अगर आप चेंज करना चाहते हैं ओडीबीसी पोर्ट तो चेंज भी कर सकते हैं। Tally Prime में आपको यहाँ पे हेल्प में, सेटिंग में, कनेक्टिविटी में आपको ओडीबीसी पोर्ट यहाँ जाने से मिल जाएगा। इसको आप बोथ सेट कर देंगे, यहाँ पे इनेबल ओडीबीसी को यस कर लेंगे और पोर्ट नंबर आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, या तो आप 9000 ही रहने दीजिए। तो जब आप इसको चेंज करेंगे Tally आपका रीस्टार्ट करने के लिए बोलेगा, आप रीस्टार्ट करेंगे और कर्जर को अगर आप यहाँ पे Tally के लोगो पे लेके आएंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि Tally E R P nine nine thousand लिखा हुआ है। यानी कि अब हमारा Tally ODBC के थ्रू किसी भी चीज़ से कनेक्ट करने के लिए रेडी है। तो हम लोगों ने इसको कनेक्ट किया था यहाँ पे Excel फाइल से। Excel फाइल में हमने कुछ कोड्स लिखे थे जिसके थ्रू हमने इसको कनेक्ट करके Tally का डेटा यहाँ पे उठा लिया था। अगर मैं इसको रिफ़्रेश करूँ तो ये डेटा अगर हमारा वहाँ पे चेंज होगा कुछ तो यहाँ भी ऑटोमेटिक चेंज हो जाएगा। तो दोस्तों अभी तक जो भी हमने कोडिंग किया था इसके अंदर आपको यहाँ पे दिख जाएगा, ऊपर में आप देखेंगे क्वेरी करके लिखा रहेगा। जब भी आप इस सीट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे क्वेरी करके लिख के आएगा। क्वेरी पे आपको चले जाना है। क्वेरी में जाने के बाद में यहाँ पे आपको एडिट करना है और फिर यहाँ पे है एडवांस एडिटर। तो एडवांस एडिटर में हम लोगों ने डेट यहाँ पे डाल के रखा हुआ था, फ्रॉम डेट टू डेट करके। तो यहाँ पे आप डेट चेंज करते थे तो आपका वहाँ पे उस डेट के हिसाब से डेटा उठ के आ जाता था। लेकिन अगर कैसा हो कि हम लोग डेट को भी यहीं पे रिप्लेस कर दें तो आपको वहाँ पे जाके कोड में बार बार डेट चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप यहाँ पे डेट चेंज करेंगे और इसको रिफ़्रेश करेंगे तो यहीं से ही आपका ये लोड हो जाएगा। तो कैसे करना है चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे डेट का कॉलम बना लेना है कि यहाँ पे हमें यूज़ करना है फ्रॉम डेट, तो हम लोग यहाँ पे फ्रॉम डेट लिख लेते हैं। यहाँ पे यूज़ करना है टू डेट, तो यहाँ पे टू डेट लिख लेते हैं। इसमें आप कोई सी भी एक डेट डाल के रख दीजिए। जैसे मैं यहाँ पे एक कोई सी भी एक डेट डाल देता हूँ, एक चार कर दिया मैंने, एक आप यहाँ पे कोई सी भी एक डेट डाल के रख सकते हैं। उसके बाद इसको सेलेक्ट करना है from date to date, date सहित पूरा चारों कॉलम आप, चारों सेल्स आपको सेलेक्ट करनी है। जैसे मैंने अभी सेलेक्ट करके रखा हुआ है। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे आपको डेटा में आ जाना है। ऊपर में डेटा में आने के बाद में यहाँ पे आपको फ्रॉम टेबल करके दिखेगा, तो आप फ्रॉम टेबल पे क्लिक करेंगे, ये सेलेक्ट हो जाएगा ऑटोमेटिक, क्योंकि यहाँ पे हमने पहले से सेलेक्ट करके रखा हुआ था। यहाँ पे आपका सेल एड्रेस एक बार और आप चेक कर सकते हैं कि ए से बी टू तक हमारा सेलेक्ट है। यहाँ पे आपको टिक कर देना है माई टेबल हैज़ हेडर्स, इस पे आप टिक कर देंगे कि इस टेबल में हेडर्स भी है, from date to date, okay करेंगे।
जैसे ही आप ओके करेंगे तो आप यहाँ पे देख पाएंगे फ्रॉम डेट और टू डेट लिख के आ रहा है, लेकिन ये हमारा डेट के साथ में टाइम भी लिखा हुआ है और यहाँ पे इसका नाम लिख के आ रहा है टेबल टू। तो टेबल टू को हम लोग यहाँ पे चेक कर, इसको चेंज कर देते हैं, इसको कर देते हैं डेट्स। ठीक है, तो आप जैसे यहाँ पे चेंज करेंगे इसके प्रॉपर्टी में इसका नाम, तो आप यहाँ पे भी देख सकते हैं इसका डेट्स करके नाम चेंज हो चुका है। अब इसमें हमें टाइम नहीं चाहिए होगा, तो यहाँ पे आप देखेंगे इसके, इसका कोड ऊपर में लिख के आता है, तो यहाँ पे हमें टाइम को हटा देना है, सिर्फ डेट बस रखना है, यहाँ से भी और सेकंड वाले से भी। तो अभी हम लोग सिर्फ डेट बस रखेंगे। तो आप जैसे ही वहाँ पे डेट को चेंज करेंगे तो आप यहाँ पे भी देखेंगे कि आपका डेट जो है वो प्रॉपर तरीके से आ चुका है। अब उसके बाद ये डेट है जो हमारा ये डेट फॉर्मेट में आ रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइप डेट करके लिखा हुआ है। इसको हमें चेंज करना पड़ेगा टेक्स्ट फॉर्मेट में। तो टेक्स्ट फॉर्मेट में चेंज करने के लिए जैसे हमारा फ्रॉम डेट करके है, तो इस पर आप राइट क्लिक करिए, यहाँ पे चेंज टाइप में चले जाएंगे। राइट क्लिक करने के बाद में राइट क्लिक हमें हेडिंग के ऊपर ही करना है अभी, तो फ्रॉम डेट की हेडिंग पे राइट क्लिक करेंगे, यहाँ पे चेंज टाइप में चले जाएंगे। चेंज टाइप में सबसे लास्ट में आपको दिख रहा होगा यूजिंग लोकल करके, तो यूजिंग लोकल में जाएंगे। तो यहाँ पे आपका कुछ इस तरीके से ओपन होगा। तो ऊपर वाले टेक्स्ट चूज कर लेंगे और नीचे वाले में इंग्लिश कर देंगे और ओके करेंगे इसको। ठीक है, ये हमारा यहाँ पे ऐड हो जाएगा। आप यहाँ पे साइड में देखेंगे चेंज टाइप विथ लोकल करके इधर आ चुका है। अब सेम ऐसे ही हम लोग सेकंड वाले पे भी जो हमारा टू डेट है उस पर भी राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे चेंज टाइप में जाके इसको भी यूज लोकल कर देंगे। और ये हमारा टेक्स्ट आ गया, इंग्लिश आ गया, इसको ओके करेंगे तो हमारा टू वाले का भी यहाँ पे यूज लोकल करके चेंज हो गया। तो ये हमारा अभी टेक्स्ट फॉर्म में चेंज हो चुका है। अब हम लोग इसको ड्रिल कर लेते हैं, या तो यूँ बोलिए कि इसको थोड़ा सा डेट को हम लोग अलग ही कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, अभी जैसे ये हमारा चेंज विथ लोक टाइप लोकल करके है, इस पे हमने क्लिक किया या इस पे हमने क्लिक किया किसी पे भी, और यहाँ पे आने के बाद में अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, यहाँ पे हेडिंग के ऊपर में क्लिक करके जा रहे थे। अभी हम लोग सिर्फ डेट पे क्लिक करेंगे, डेट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखें, सेलेक्ट करेंगे ऐड एज न्यू क्वेरी। तो ऐड एज न्यू क्वेरी जैसे हमने किया, यहाँ पे फ्रॉम डेट अलग होके आ गया। सेम ऐसे ही हम लोग फिर से वापस से यहाँ पे डेट पे क्लिक करेंगे। डेट पे जाने के बाद में इस बार हमें यहाँ पे टू डेट वाले में जहाँ पे डेट लिखा हुआ है वहीं पे क्लिक करना है और ऐड एज न्यू क्वेरी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा टू डेट वाला भी अलग होके यहाँ पे सेपरेट होके आ चुका है। अब ये जो हमारा फ्रॉम डेट टू डेट ऐसा लिखा हुआ है, स्पेस दे के लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, इसको क्लिक करके इधर प्रॉपर्टी में इसके बीच का स्पेस आप हटा दीजिए।
और यहाँ पे टू डेट में भी आप क्लिक करके इसके बीच का यहाँ पे प्रॉपर्टी से स्पेस हटा दीजिए। तो अभी हमारा फ्रॉम डेट और टू डेट करके आ चुका है। अब इस डेट को हमें ऐड करना है अपने जीएसटी वाले डेटा का जो हमने कोड लिखा था वहाँ पे। तो यहाँ पे जीएसटी डेटा में चले जाएंगे, यहाँ पे चले जाएंगे एडवांस एडिटर में। एडवांस एडिटर में जाने के बाद में अभी हमें ये जो यहाँ पे हमने डेट डाल के रखा हुआ था ये हमें डालने की ज़रूरत नहीं है, इसको हम पूरा का पूरा यूं ही हटा देंगे। अभी यहाँ पे जो हमने डेट वन लिखा हुआ था और डेट टू लिखा हुआ था, तो अभी इसमें हम लोग रिप्लेस कर रहे हैं डेट वन को फ्रॉम डेट से। अभी हमने जो फ्रॉम डेट करके वहाँ पे बनाया हुआ था उससे, और डेट टू को टू डेट से रिप्लेस कर रहे हैं। अभी इसको हम लोग डन करेंगे। तो दोस्तों अभी देखिए ये हमारा यहाँ पे कुछ एरर आ रहा है, फार्मूला ये फायरवॉल करके query GST data step source reference other queries are step so it not be directly access data source. इस टाइप का अगर कुछ आपका भी एरर आ रहा है तो इसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ पे विंडो क्लोज करना है। पहले इसको कीप कर लेंगे, डिस्कार्ड नहीं करेंगे, नहीं तो जो भी आपका चेंजेज हुआ है वो हट जाएगा। तो इसको कीप करेंगे। कीप करने के बाद में अभी ये क्या होगा कि आपके लिए ये अलग-अलग सीट्स यहाँ पे दो तीन सीट्स ये अलग से बना देगा, from date to date, from date to date करके। तो आपको ये सीट्स रखने की ज़रूरत नहीं है, आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो हमें अभी मेन सीट में आना है। मेन सीट में आने के बाद में डेटा में जाना है, वो एरर जो अभी आ रहा था उसको दूर करने के लिए। तो यहाँ पे डेटा में जाएंगे, न्यू क्वेरी में जाएंगे, यहाँ पे यहाँ पे क्वेरी ऑप्शंस करके आता है। तो क्वेरी ऑप्शंस में जाके हमें वो चीज़ें ठीक करनी है। तो आप यहाँ भी साइड में देख सकते हैं, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। तो वर्कशॉप क्वेरीज में अभी हमारा जीएसटी डेटा करके है, यहाँ पे डाउनलोड डिड not complete करके आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि ये कुछ एरर आ रहा है, फार्मूला फायरवॉल क्वेरी ऐसा करके कुछ एरर आ रहा है। तो इसमें हमें क्या करना है, यहाँ पे डेटा सीट में डेटा टैब में आना है। डेटा टैब में आने के बाद में इधर न्यू क्वेरी में जाना है। न्यू क्वेरी में जाने के बाद में क्वेरी ऑप्शंस करके यहाँ पे आता है, क्वेरी ऑप्शंस में जाएंगे। क्वेरी ऑप्शंस में जाने के बाद में सबसे लास्ट में आपको मिल जाएगा प्राइवेसी। प्राइवेसी में चले जाएंगे, यहाँ पे प्राइवेसी लेवल रहता है। अगर आपका combined data according to your privacy level इस पर क्लिक है, यानी कि इस पर टिक है ये वाला, इस पर नहीं करना है आपको। Ignore the privacy level and potentially improve performance, इस पर टिक करना है। इस पर टिक करने के बाद में हमें ओके कर देना है।
ओके करेंगे तो यहाँ पे अभी देख रहे हैं आपका ये जीएसटी में जो एरर आ रहा था वो हट चुका है, लेकिन फिर भी यहाँ दिखा रहा है डाउनलोड did not complete करके। तो यहीं पे आप रिफ़्रेश कर सकते हैं इसको। तो रिफ़्रेश करेंगे, वेटिंग फॉर लोकल होस्ट करके आ रहा है। आपको Tally अपना ओपन करके रखना है, तभी ये Tally से कनेक्ट होगा और यहाँ पे जो भी आपको डेटा उठाना है वो यहाँ पे लेके आ जाएगा। अब ये तो हमने एक तारीख से दो तारीख का डेटा उठाया हुआ है। अगर मुझे यहीं से डेट चेंज करके अभी चेक करना है, डेटा उठाना है अभी, चलिए मैं इसको दो तारीख करता हूँ। दो अप्रैल कर दिया मैंने, इधर भी इधर भी दो अप्रैल कर दिया। मुझे दो अप्रैल का ही डेटा उठाना है। मैंने यहाँ पे डेट चेंज किया अपने ये सीट पे या टेबल जो भी बोल लीजिए। टेबल पे आने के बाद मैं राइट क्लिक करके मैं यहाँ पे रिफ़्रेश करूँगा। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये रिफ़्रेश होके डेटा आ चुका है। जो भी हमारी एंट्रीज हैं Tally में दो तारीख की डेट में, ये सारी की सारी एंट्रीज आपको यहाँ पे दिख रही हैं अभी। और इसमें आपको जो भी जीएसटी टाइप है या आपके डेबिट क्रेडिट नोट हैं उसके कुछ डिटेल्स हैं तो सारा का सारा यहाँ पे उठ के आएगा। अगर आपने लास्ट वीडियो मेरा नहीं देखा हुआ है तो उसको आप ज़रूर देखिए, उसमें हमने कौन सा डेटा उठाया था, उसका क्या यूज था, वहाँ पे सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। तो अभी अगर मैं अपने Tally में ये चीज़ दिखाऊँ आपको, तो आप यहाँ पे दो तारीख में देख सकते हैं इस तरीके से हमारी कुछ एंट्रीज थी जो वहाँ पे उठ के जा रही हैं। अगर मैं इसको यहाँ पे कुछ चेंजेस करता हूँ, चलिए मैं इसका अमाउंट चेंज करके देखता हूँ। ठीक है, two fifty three point four three को मैं थ्री कर देता हूँ। यहाँ पे थ्री कर दिया मैंने। ये हमारा जीएसटी वैल्यू भी एट रुपये हो गया, पहले सिक्स था। अब इसको सेव करते हैं। ये मैंने सेव कर दिया, अभी थ्री सेवेंटी रुपीज़ आ रहा है। अब चलते हैं यहाँ पे वापस से रिफ़्रेश कर देते हैं इसको। राइट क्लिक किया मैंने, रिफ़्रेश किया, तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इनवॉइस वैल्यू 265 से 370 हो गया। इसका बाकी डिटेल, इसके टैक्सेबल वैल्यू क्या थे, इसमें जीएसटी क्या लगा था, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक शो कर दिया इसने। आप जो भी चेंजेस करेंगे वहाँ Tally में और यहाँ पे आप रिफ़्रेश करेंगे, ये आपका रिफ़्रेश होते जाएगा और वो चीज़ें आपकी यहाँ पे आते जाएंगी। अगर मैं थर्टी फर्स्ट मार्च का यहाँ पे कोई डेटा उठाता हूँ, मेरा है Tally में कि नहीं है, तो ये मैंने थर्टी फर्स्ट मार्च डाल दिया है यहाँ पे। अब मैं इसको रिफ़्रेश कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं हमारा थर्टी फर्स्ट मार्च का डेटा यहाँ पे आ चुका है।
इसमें आपके क्रेडिट डेबिट नोट वगैरह भी आते हैं, सभी चीज़ें। तो जो भी डिटेल्स वहाँ पे रहेंगे वो सारा सारी चीज़ें उठा लेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हमारा डेबिट नोट वाउचर भी है, यहाँ पे उसका डिटेल्स भी, नोट नंबर, उसका नोट डेट क्या है, वो सारी चीज़ें आ रही हैं। ये आपका टैक्सेबल वैल्यू उसमें माइनस में भी दिखा रहा है। तो इस तरीके से आप Tally से कनेक्ट कर सकते हैं और यहीं से आपका डेट जो है डाल के डेटा उठा सकते हैं। आपको वहाँ पे बार-बार कोड में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तो हो गया दोस्तों कि आप यहाँ पे ये डेट डाल के यहाँ पे राइट क्लिक करके रिफ़्रेश करेंगे। हम लोग एक चीज़ और कर सकते हैं कि जो ODBC पोर्ट हमने वहाँ पे डाला हुआ है, अगर आपके Tally अलग-अलग Tally आप ओपन करके रखे हैं, कई सारी Tally, और आपको एक साथ कई सारे डेटा पे काम करना है, तो आप ODBC पोर्ट भी यहीं पे चेंज करके दे सकते हैं। तो नेक्स्ट वाले वीडियो में मैं यहाँ पे आपको ODBC पोर्ट डाल के कैसे कनेक्ट करना है वो दिखाऊंगा, और साथ ही यहाँ पे एक रिफ़्रेश बटन ऐड करूँगा जिसको क्लिक करते ही ये सारा डेटा अपने आप रिफ़्रेश हो जाएगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए और बेल आइकन को भी आप दबा के रखिए, क्योंकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा रिफ़्रेश वाली तो आपको ज़रूर उसका नोटिफिकेशंस मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.